इस वक्त मैं बिसोह गांव में मौजूद हूं। ये वो गांव है जो सिकंदर यदुवंशी यहीं पे थे। पढ़ने लिखने में वो बहुत ही काबिल आदमी थे। काफ़ी ज़्यादा उन्होंने पढ़ाई लिखाई की और बताया जाता है कि मैट्रिक के एग्ज़ामिनेशन में उनको 699 नंबर लाया था। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पढ़ने में वो कितने काबिल थे। उनकी भाभी जी हमारे साथ मौजूद हैं। एक बात बताएं, सिकंदर भाई कैसे थे पढ़ने लिखने वगैरह में?
खूब अच्छा, कोई गलत नहीं।
हम्म।
हियाँके माध्यममे खूब अच्छा पढ़ाइ लिखाइमे, तब ने हुनका हम खर्चा करिके बाहर भेजलियै पढ़ै।
हम्म। अच्छा, आगे की पढ़ाई के लिए आपने बाहर भेजा उनको?
हाँ।
अच्छा, कहाँ पे पढ़ाई की फिर? रांची में?
आब सेहो हम नहि जानै रहियै।
अच्छा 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 अच्छा।
ओहो हम हुनका बारेमे नहि जानै रहियै कहाँ पढ़ै छथिन, लेकिन पढ़ाइ खर्चा दै रहियै, पढ़ै रहथिन।
हम्म। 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 और यहाँ पे आ, आते थे वो गांव आते थे?
पहले साल भरि दू साल पर आबै रहथिन, नहि चारि सालसँ नहि आबै छथिन।
नहीं।
नहि।
अच्छा, उनके बारे में कहा जा रहा है कि जिस तरह के आरोप लग रहे हैं, आपको लगता है कि उससे?
नहि नहि, साफ गलत।
हम्म।
खाली फँसाइ देलकै हन आदमी आर ओकरा गुंडा लै कऽ फँसाइ देलकै हन।
हम्म।
अच्छा आदमीके एना नहि अथी करैके चाही, केकरो इज्जत पर नहि दैके चाही।
हम्म। हम्म।
हुनका साफ अच्छा आदमी जे रहथिन से सब मिलके ओकरा इज्जत पर ढाबा दिलाय देलकै।
हम्म। हम्म।
लेकिन ई बहुत गलत काम करै गेलै हन।
हम्म। ये पूरा इस वाकया के बाद अपने से बात होले, बात हुए कोई उनका से कोई बात होले?
केकरासँ? ना नहीं, कुछ बात नहीं, कोई परिवार से नहीं,
नहीं, कोई बातचीत नहीं, कोई बात नहीं।
निर्दोष आदमी छथिन, साफ निर्दोष, कुछ नहीं। हिनका आरके ई सबके भेंटो नहीं रहै, जानि बुझिकऽ फँसा देल गेलै पढ़ल लिखल अच्छा आदमीके।
हम्म। हम्म।
गाँवमे एगो वैल्यू रहै हुनका, वैल्यूहीन केलकै।
हम्म। गांव में शादी ब्याह वगैरह में आना जाना रहे?
हाँ, शादी समयमे हियाँसँ शादी भेलनि रहए, आ ओही समयमे जे परिवारके लए कऽ निकलि गेलखिन, निकलले छथिन।
हम्म। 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 आप अनुराग के है उनका भतीजा है? भगना है?
ओहो हम नहि जानै छियै, हम अनुराग नहि जानै छियै के छियनि नहि छियनि।
नहीं जाने। अच्छा, ठीक है। तो ये उनकी भाभी जी थी। साफ कहना था कि उनको फंसाया गया है, निर्दोष हैं और किसी भी तरीके के मामले में वो लिप्त नहीं हैं। वो एक अच्छे व्यक्ति थे जो कि पढ़ने लिखने में काफ़ी अच्छे थे। आ, इनका ऐसा मानना है कि उनको पूरे मामले में फंसाया गया है। कैमरामैन राजेश के साथ कुमार कुंदन, TV9 Bharatvarsh, Samastipur.